रिमी भोपाल की रहने वाली हैं, 22 साल की हैं। अब उनका हमें मेल आया एक बहुत ही वाजिब परेशानी के साथ। पिछले एक साल के अंदर उनके बाल काफ़ी पतले हो गए हैं। पहले जब वो पोनीटेल बांधती थी तो वो काफ़ी मोटी बंधती थी, पर अब वो आधी रह गई है। रिमी ने अपना शैम्पू बदला, तेल लगाना शुरू किया, पर कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। उनके बाल लगातार बस पतले ही होते जा रहे हैं, इतने कि उनका स्कैल्प दिखने लगा है। अब वो बाल बांधने से भी डरती हैं। वो चाहती हैं हम डॉक्टर से बात करके उनकी इस परेशानी का हल ढूंढें। वैसे ये दिक्कत रिमी की अकेले की नहीं है। हमें सेहत पर कई लोगों के ऐसे मेल्स आ चुके हैं जो अपने लगातार पतले हो रहे बालों से बहुत परेशान हैं। तो हम इसका इलाज तो जानेंगे ही, पर पहले ये पता कर लेते हैं कि आपके बाल एकाएक पतले क्यों होते जा रहे हैं। जानिए डॉक्टर्स क्या कहते हैं।
बालों का पतला होना क्या? बालों का पतला होना माने जब बालों का जो डायमीटर होता है, जो बालों का जो सर्कमफरेंस होता है, वो जब कम कम होने लगता है, या फिर फॉलिकल का साइज जब छोटा छोटा होने लगता है और जब फॉलिकल का फुल यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता या फॉलिकल में से निकलने वाली बालों की संख्या भी कम होने लगती है, उसे हम बालों का पतला होना कहते हैं, जिसके अंदर हमें दो बालों के अंदर का डिस्टेंस ज़्यादा लगने लगता है और हमें ऐसा लगता है कि हमारा स्काल्प दिखने लगा है बालों के बीच में से, उसे हम बालों का पतला होना कहते हैं। अब ये किस वजह से होता है? कई सारे रीज़न है। सबसे बड़ा लेकिन रीज़न मुझे लगता है आज के डेट में स्ट्रेस, मानसिक या शारीरिक दोनों में से किसी भी प्रकार का स्ट्रेस आपके हेल्थ पर, आपके बालों पर, आपके स्किन पर निगेटिव इफेक्ट डालता है और बालों पर खास करके सबसे पहले इफेक्ट इसका दिखने लगता है। खून की कमी, खून की कमी आज के डेट में इंडियन फीमेल्स में या इंडियन लड़कियों में सबसे ज़्यादा देखी जाती है। आयरन डिफिशियंसी की वजह से बालों का झड़ना, और आयरन डिफिशियंसी एनीमिया भी काफ़ी कॉमन है। तो इसमें आपका हीमोग्लोबिन का कम हो जाना या हीमोग्लोबिन के लेवल कम होना, ये सबसे पहला इंडिकेटर होता है। इसी लेवल पे इसे कंट्रोल करना स्टार्ट कर देना चाहिए। तीसरी चीज़ हेरिडेटरी माने अनुवंशिकता, ये रीज़न लेकिन लड़कों में काफ़ी कॉमन देखा जाता है, पुरुषों में इसका इफेक्ट ज़्यादा होता है, फीमेल में इसका इफेक्ट काफ़ी कम हद तक देखा जाता है। कई सारी बीमारियां जैसे कि थायराइड, हार्ट डिसीजेस या कैल्शियम की कमी, इनमें भी आपके बाल पतले होने लगते हैं। कई बीमारियों के ट्रीटमेंट के वक्त जैसे कि कैंसर के ट्रीटमेंट के वक्त भी आपके बाल झड़ते भी हैं और कई लोगों के पतले भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
कई बार एक्सेसिव स्टाइलिंग की वजह से, जैसे एक्सेसिव आयरनिंग, एक्सेसिव स्ट्रेटनिंग की आदत रहना, इसकी वजह से भी आपके बाल पतले होते हैं। फिर ट्रैक्शन एलोपेशिया नाम की एक कंडीशन होती है जिसके अंदर सामने वाले इंसान को या किसी भी पेशेंट को या किसी भी व्यक्ति को जब बालों को टाइट बांध के या कस के बांध के, खींच के बांध के रखने की आदत होती है, उनमें भी बालों का पतला होना बहुत एक्सेसिव तरीके से ट्रिगर हो जाता है, तो तब भी आपके बाल पतले पतले होने लगते हैं। एक्सेसिव शैम्पू करने के वजह से भी कई बार आपके बालों के रोम बंद होने लगते हैं और फिर स्कैल्प में सीबम का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके बाल बहुत जल्दी फिर से ऑयली और स्कैल्प चिकना होने लगता है और फिर वो फॉलिकल को नष्ट करने लगते हैं। काफ़ी सारे घरेलू नुस्खे हैं जिनको अगर आप अप्लाई करते हो तो कई दफ़ा 50 to 60% of the time आपके बालों का प्रॉब्लम आप घर पे ही सॉल्व कर सकते हैं। क्या है? स्ट्रेस ना लेना, योग और रोज़ एक्सरसाइज का उपयोग। ये चीज़ें हमको शॉर्ट टर्म में गेन नहीं बताती है, शॉर्ट टर्म में इसके फ़ायदे नहीं समझ में आते, बट लॉन्ग टर्म में सबसे ज़्यादा इफेक्ट करने वाली ये चीज़ होती है। हेल्दी डाइट, काफ़ी बार आजकल डाइटिंग का चलन बढ़ गया है, तो इसके अंदर आप लोग रोटी कम और सब्ज़ी ज़्यादा, रोटी कम और सब्ज़ी ज़्यादा, इस तरह से भी अपने सेवन रख सकते हैं। डाइट के अंदर हमेशा हरी सब्जियों का, पानी का पीना संतुलित रखें। Excessive hair straightening, bleaching, ironing या बालों को एक ही तरफ से ज़्यादा टाइट करके बांध लेना, ऐसी चीज़ें करने से बचें। दूसरी बात, शैम्पू का इस्तेमाल करते समय या शैम्पू का चुनाव करते समय सल्फेट फ्री और केमिकल फ्री शैम्पू ही इस्तेमाल करें या अपने डॉक्टर की सलाह से शैम्पू लें। वेट कंट्रोल रखें, पानी का सेवन अच्छा रखें, दिन भर में से करीबन 4 से 5 लीटर पानी का सेवन करें। डायबिटीज़, बीपी, थायराइड, कैल्शियम, इन सभी का रेगुलर चेकअप आपके पास रखें ताकि ये बहुत ही निचले लेवल पर या इनिशियल लेवल पे ही आपको इनका पता लग जाए और ये चीज़ें कंट्रोल में आ जाए। बचाव ही सबसे बेहतर उपाय है। इसके बावजूद भी अगर बात नहीं बनती तब you need to take a doctor's advice. कब होना चाहिए ये? जब आप ये छोटी छोटी बातें जो है जो घर में ही कंट्रोल कर रहे हो, उसके बाद में अगर आप डॉक्टर की एडवाइस लेके ट्रीटमेंट लेना स्टार्ट कर सकते हो। एक और बात, मेडिकल पर या किसी भी ऐड को देखकर ट्रीटमेंट मन से चालू करने की कभी भी कोई गलती ना करें। क्यों? क्योंकि बाल दिखने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और एक बार अगर चले जाए तो लाखों रुपए खर्चा करने के बाद भी वापस नॉर्मल कंडीशन पर नहीं आते।
आज के डेट में एलोपैथी में मिनॉक्सिडिल और फिनास्टेराइड के अलावा भी काफ़ी सारे नए ट्रीटमेंट आ चुके हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होते और काफ़ी हेल्दी तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से आपके बाल भी वापस आ जाते हैं, थिकनेस भी उनकी बढ़ जाती है। इनमें platelet rich plasma, mesotherapy, micro needling, laser, infrared radiation, follicle bath, इस तरह के कई सारे लेटेस्ट ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है जो आप आपके डॉक्टर के साथ बैठकर डिस्कस कर सकते हैं और उनकी सलाह से इनमें से कोई ट्रीटमेंट भी आप ले सकते हैं। सॉ पल्मेटो नाम का एक प्लांट है जिसके रूट के एक्सट्रैक्ट से भी एक ऑर्गेनिक दवाई है, वो भी काफ़ी बार यूज़ की जाती है। लेकिन फिर से ये सभी दवाइयाँ या ये सभी ट्रीटमेंट डॉक्टर की सलाह से ही ले।
अगर आपके बाल पतले होना शुरू हो गए हैं तो उसको हल्के में मत लीजिए, क्योंकि एक बार हेयर थिनिंग बढ़ गई तो इसे रोकना मुश्किल हो जाता है। इसलिए बेहतर है कि आप इसको शुरुआत में ही पकड़ लें। जो घरेलू उपचार डॉक्टर साहब ने बताए हैं उन्हें ज़रूर ट्राई करिए, जो गलतियां बताई हैं उन्हें अवॉइड करिए। पर अगर घरेलू टिप्स से असर ना हो तो आपके पास मेडिकल ट्रीटमेंट्स भी उपलब्ध हैं, इसलिए देरी ना करें। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेगमेंट की तरफ। भारतीय युवाओं में दिल की बीमारियां बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। वो गुजरे ज़माने थे जब दिल की बीमारियां उम्र की देन मानी जाती थी। अब हार्ट डिजीजेस उम्र नहीं देखती। आज हम बात करेंगे ऐसी ही दिल की बीमारी के बारे में, Coronary Artery Disease यानी कि CAD। इसके बारे में हमें बताया डॉक्टर प्रफुल्ल ने। Coronary Artery Disease का मतलब होता है हार्ट में ब्लड सप्लाई करने वाली नसों में ब्लॉकेज। इसका मुख्य कारण है डायबिटीज। डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसमें हाई ब्लड शुगर के कारण हार्ट की नसों को नुकसान पहुंचता है और ब्लॉकेज हो जाती है। दूसरा कारण है हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर होना। हाई ब्लड प्रेशर होने के कारण दिल की नसों में ब्लॉकेज हो जाते हैं, जिससे हार्ट अटैक तक आ सकता है। तीसरा कारण है स्मोकिंग या फिर तंबाकू खाना। चौथा कारण है जेनेटिक यानी परिवार में इस बीमारी की हिस्ट्री रही है। हाई कोलेस्ट्रॉल के कारण हार्ट की नसों में ब्लॉकेज हो सकता है। Coronary Artery Disease में छाती के बीच में दर्द होता है, भारीपन लगना, जलन होना, उल्टे कंधे में दर्द होना, चलते वक्त तकलीफ बढ़ना, घबराहट लगना या फिर सांस लेने में तकलीफ होना जैसे लक्षण महसूस होते हैं। अगर आपको ऐसा दर्द महसूस हो रहा है तो उस वक्त एक कोरोनरी एंजियोग्राफी की जाती है। ये एक तरह का स्पेशल एक्सरे है जिसमें पता चलता है कि कितने और किस तरह के ब्लॉकेजेस हैं। पता चलने पर कोरोनरी एंजियोप्लास्टी एक सर्जरी होती है, वो की जाती है या फिर बाईपास सर्जरी की जाती है। Coronary Artery Disease खतरनाक हो सकती है, इसलिए लक्षणों पर खास नज़र रखें और लक्षण दिखने पर डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। हालत बिगड़ने का इंतज़ार ना करें, समझे। अब बारी है सेहत के आखिरी सेगमेंट की, खुराक, एक झकास सी हेल्थ टिप, जैसे बैगन की सब्जी को हेल्दी बनाने के तरीके।
बैंगन की सब्जी कई लोगों को पसंद होती है, लेकिन कहते हैं कि इसमें कोई खास तत्व नहीं होते हैं, इसलिए शायद इसका नाम बैगन यानी कि बैंगन है। अगर आप बैंगन पसंद करते हैं तो इसको हेल्दी कैसे बनाया जाए, ये हमें बताया डॉक्टर रेखा गुप्ता ने। डॉक्टर रेखा बताती हैं कि बैंगन आग में भूनकर ही बनाएं, नहीं तो इसमें मौजूद फाइटोकेमिकल नुकसान करता है। ये एक तरह का केमिकल है। बैंगन बनाते वक्त हींग का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसके अलावा अगर आपको स्टोन की प्रॉब्लम है तो बैंगन खाने से बचना चाहिए। साथ ही बैंगन में पोटेशियम भी मीडियम रेंज में होता है, लेकिन ज़्यादा बैंगन खाने की वजह से मेटाबॉलिज्म बिगड़ सकता है, इसलिए बच्चों को इसे देने से बचना चाहिए। आज सेहत में इतना ही। अगर आप एक डॉक्टर हैं, हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। शुक्रिया।